फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं बर्गर किंग की। बर्गर किंग ने लोगों को मालामाल कर दिया। जिसने भी आईपीओ में अप्लाई किया था उसको बहुत ही ज़बरदस्त रिटर्न मिला, करीब 265.25% का रिटर्न तक चला गया था। परंतु उसके बाद में आ गई ज़बरदस्त प्रॉफिट बुकिंग और स्टॉक में लग गया लोअर सर्किट। अब देख लो, प्राइस आ गई है सीधी 175 पर, कहाँ पे दो सौ उन्नीस रुपये और कहाँ 175। एक ही दिन में लोगों की हालत ख़राब हो गई। जिसने प्रॉफिट बुक कर लिया वो तो फ़ायदे में रह गया और जो रह गया वो फंस गया। अब आगे की क्या राह बन रही है, तो मेरे भाइयों इस वीडियो को आप पूरा देखें, स्किप ना करें, इसमें आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। और साथ में इस वीडियो के अंदर हम मिसिस बेक्टर्स के आईपीओ की भी बात करेंगे। बहुत ही शानदार प्रॉफिट की संभावना बन रही है, तो क्या आपको उसमें आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए, वो सारी की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के द्वारा मिल जाएगी। तो पूरा वीडियो देखें, स्किप ना करें। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे बर्गर किंग की। आज burger king ten percent upper circuit पर खुला, क्योंकि दो दिन के बीस प्रतिशत सर्किट के बाद उस पर सर्किट की लिमिट कम कर दी गई थी। टेन परसेंट का सर्किट था तो सीधा सर्किट पे ही प्राइस इसकी खुली थी और आज two nineteen point one five पर ये करीब टेन परसेंट सर्किट पर था। लेकिन फिर अचानक इसके अंदर प्रॉफिट बुकिंग शुरू हो गई और बहुत शानदार सामने प्रॉफिट मिल रहा था, लोगों ने प्रॉफिट बुक करना शुरू किया। हमने भी आपको पहले ही बोल दिया था कि अगर आप आपका नज़रिया आईपीओ में इन्वेस्टमेंट करने का है और आपने सिर्फ शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट किया है तो आपको प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, क्योंकि आप सोचते हो लगातार एक, एक तरफा तेज़ी रहे तो किसी भी शेयर में संभव नहीं है। किसी को भी अगर बड़ा प्रॉफिट मिलता है तो वो प्रॉफिट बुक करेगा ही, और जब लगातार बड़ी प्रॉफिट बुकिंग होती है तो उसमें गिरावट भी हो जाती है। तो दो तीन दिन में इसमें बहुत ही ज़बरदस्त लोगों को प्रॉफिट मिल चुका था, इसलिए इसमें बड़ी गिरावट आ गई। जैसे कि आपको पता ही है, आईपीओ की प्राइस से two sixty five point two five percent का लोगों को रिटर्न मिल रहा था और listing price से भी करीब 90% का रिटर्न था, तो लोग नेचुरली प्रॉफिट बुक तो करेंगे ही, और इतनी ज़बरदस्त मात्रा में प्रॉफिट बुकिंग शुरू हो गई कि सीधा इसमें लोअर सर्किट लग गया। अब फ्रेंड्स, जिसने भी लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट किया था उनको तो अभी घबराने की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि आपको आने वाले समय में इसमें बहुत अच्छा प्रॉफिट मिलेगा ही मिलेगा। बहुत ही शानदार स्टॉक है, तो आने वाले समय में आपको इसका प्रॉफिट मिलेगा। जिस तरह से मैंने आपको एक साल का इसका टारगेट दिया हुआ है 340 का, वो आराम से टच होगा, तो आपको शांति से बैठना चाहिए। लेकिन जिसने शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट किया था और जिसने आईपीओ में खाली कमाने के लिए इन्वेस्टमेंट किया था, तो उनको तो मैंने राय दी थी कि आप जल्दी से जल्दी इसमें प्रॉफिट बुक कर लो, क्योंकि हमारा इसका जो है नज़रिया आपको पहले से पता है। तीन चार जो आईपीओ पहले आ चुके हैं, लिस्टिंग में बहुत ऊपर लिस्टिंग होती है, पर धीरे धीरे उसमें गिरावट हो जाती है, लगातार नीचे प्राइस आ जाती है। इसी में भी वही हुआ, लोग बोल रहे थे, कल के दिन तक लोग बोल रहे थे, आज सुबह भी बोल रहे थे कि इसमें बहुत ज़्यादा तेज़ी है, ये बहुत लंबा तक जाएगा, लेकिन ऐसा कभी होता नहीं फ्रेंड्स मेरे। हर स्टॉक के अंदर बड़ी प्रॉफिट होने के बाद उसमें प्रॉफिट बुक आती है, और आज इसमें भी प्रॉफिट बुक आ गई और इसकी वजह से बहुत सारे लोग फंस गए। तो अब उनसे मेरी राय है कि अगर आप अपने निचली प्राइस से बाय किया हुआ है तो आपको अब उसमें प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, क्योंकि इसकी जो प्राइस है फिर से 120 के आसपास आ सकती है। लेकिन अगर आपने ऊंची लेवल पे अगर इसमें बाई की हुई है तो आप निचले लेवल से जब मौका मिले तो थोड़ा सा एवरेज भी कर सकते हैं, क्योंकि ओवरऑल स्टॉक बहुत शानदार है। आने वाले समय में ये आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट दे सकता है। आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। जो भी भाई ऊपर के लेवल पे फंस चुके हैं उनको तो अब वेट करना ही पड़ेगा, क्योंकि जो प्राइस आज दिखी थी दो सौ उन्नीस रुपये वाली प्राइस, उसको अभी वापस आने में बहुत समय लगने वाला है। क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया था, इसका जो टारगेट भी दिया था फ्रेंड्स, तो करीब ये जो टारगेट जो अचीव, हमारा जो छः महीने का टारगेट था वो अचीव हो चुका है। इसका मतलब एक झटके में जो प्राइस बढ़ी है तो उसमें अब बहुत समय लगेगा फिर से उस प्राइस तक पहुंचने में, लेकिन आपको धैर्य के साथ में उसमें रुके रहना पड़ेगा, क्योंकि लॉस बुक करके कोई फ़ायदा नहीं। आपको निचले लेवल से इसमें खरीदारी करनी चाहिए, क्योंकि सबसे बड़ी बात है बहुत ही शानदार ये स्टॉक है, आपको कमा के देगा। इसमें आपको नो डाउट बहुत अच्छा प्रॉफिट मिलने की संभावना है, परंतु एक टाइम होता है जब बहुत तेज़ी से किसमें तेज़ी से अगर प्राइस बढ़ जाती है तो उसमें नेचुरली गिरावट तो आती ही आती है। तो जिस तरह से इसमें आज लोअर सर्किट लगा है, कल भी लोअर सर्किट की संभावना बन रही है, तो इसकी प्राइस है वो नीचे आ जाएगी। परंतु जैसे ही अगर आपको ये 120-30 के आसपास मिलता है तो आपको वहाँ से बाय भी कर लेना चाहिए। अगर किसको फ्रेश बाय करनी है तो वो भी कर सकता है, बहुत ही अट्रैक्टिव वैल्यू है। और ये 130 140 के आसपास अगर आप खरीदारी करते हो तो बहुत जल्द आपको इसमें अच्छी खासी प्रॉफिट मिलने वाली है और ये इन्वेस्टमेंट का सबसे बेस्ट ऑप्शन है, इसमें आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। आज वॉल्यूम भी बहुत दमदार हुआ है स्टॉक के अंदर। बीएसई की अगर बात करें तो करीब one crore fifty lakh eighty six thousand ninety शेयरों की वॉल्यूम हुई है और सामने sixty lakh ninety three thousand two hundred seventy two शेयरों की डिलीवरी उठाई गई है और डिलीवरी का परसेंटेज है forty point three nine percent. बात करते हैं एनएससी की one crore ninety eight lakh seventy six thousand nine hundred fifty two शेयरों की वॉल्यूम हुई है और सामने one crore six lakh fifty eight thousand two hundred ninety eight शेयरों की डिलीवरी उठाई गई है और डिलीवरी का परसेंटेज है fifty three point six two percent. बहुत ही शानदार तरीके से कामकाज हुआ है, वॉल्यूम बेस भी काम अच्छा है। और सबसे बड़ी बात है कि फ़िलहाल इसमें गिरावट होने की जो बड़ी संभावना बनी है वो है प्रॉफिट बुकिंग की। तो ज़्यादा आपको घबराने की जरूरत नहीं, स्टॉक मजबूत है, आने वाले समय में फिर से तेज़ी बनेगी बहुत ज़बरदस्त। और जो एनालिस्ट की राय निकल के आ रही है उसके हिसाब से इसका जो प्राइस रखा गया था आईपीओ का बहुत कम है और इसकी जो फेयर वैल्यू है वो इससे ज़्यादा है। तो अगर ये 150 के आसपास भी अगर ये ट्रेड करता हुआ दिखता है तो हमें इसकी वो प्राइस इसकी फेयर वैल्यू है, इसलिए ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। इसमें अच्छा खासा प्रॉफिट बुकिंग की वजह से ये प्राइस में डाउनफॉल आया है। ये लोअर सर्किट देख के आपको ज़्यादा घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप इसमें बने रहे, लेकिन मौका मिले तो प्रॉफिट बुक तो करना ही चाहिए। अब हम चलेंगे एक ऐसे ही दमदार आईपीओ की तरफ। नया आईपीओ आया हुआ है friends, Mrs Bectors food IPO, बहुत ही शानदार है और ये 15 तारीख को ये ओपन हुआ था और आज इसका क्लोजिंग का डेज है। तो ये लास्ट मौका है, आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर लो। बहुत ही शानदार ये आईपीओ है जो जिस तरह से बर्गर किंग ने लोगों को मालामाल किया है, इसमें भी पूरी संभावना बन रही है मालामाल होने की।
क्योंकि फ्रेंड्स इसकी जो प्राइस बैंड रखी गई थी 286 से लेकर 288 की प्राइस बैंड के सामने ग्रे मार्केट में इसकी प्राइस 220 रुपीज़ ऊपर चल रही है, प्रीमियम में चल रही है, यानी 76 परसेंट का प्रीमियम चल रहा है ग्रे मार्केट में। और लोग इसको बहुत ही शानदार तरीके से खरीदने की सलाह दे रहे हैं। बहुत सारी ब्रोकरेज फर्में भी इसके लिए अप्लाई करने के लिए बोल रही है, जैसे कि एल के पी सिक्योरिटी की तरफ से भी कहा जा रहा है कि इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। सैमको सिक्योरिटीज ने भी इसको अप्लाई करने के लिए कहा है। angel broking ने भी अपनी तरफ से इसके लिए कहा गया है कि इसमें आप अप्लाई कीजिए, बहुत शानदार आपको लिस्टिंग गेन मिल सकता है। प्रभुदास लीलाधर ने भी इसकी तरफ से बोला है कि बहुत ही ज़बरदस्त प्रॉफिट की संभावना है लिस्टिंग में। और साथ में जियोजीत ने भी अप्लाई करने के लिए कहा गया है। तो इस तरफ से बहुत सारे ब्रोकरेज फर्मों की तरफ से अप्लाई के लिए कहा गया है, क्योंकि इसमें बहुत ही ज़बरदस्त प्रॉफिट की संभावना बन रही है। सबसे बड़ी बात फ्रेंड्स, जिस दिन आईपीओ ओपन हुआ उसके दो घंटे के अंदर ही फुल सब्सक्राइब हो गया था, सिर्फ दो घंटे के अंदर ही। पहले दिन ही इसकी जो 11.4 टाइम्स सब्सक्राइब हो चुका था। और फ्रेंड्स सबसे बड़ी बात यह है, प्रीमियम और मिड प्रीमियम सेगमेंट में बिस्किट बनाने वाली बहुत ही शानदार कंपनी है और इसका रिवेन्यू भी बहुत ज़बरदस्त है। फाइनेंशियल ईयर 17 से लेकर 19 के अंदर 12 परसेंट का रिवेन्यू जनरेट किया है, जबकि उस समय के दौरान ब्रिटानिया कंपनी का रिवेन्यू 10 परसेंट रहा है। तो ये बहुत ही शानदार रिवेन्यू जनरेट करने वाली कंपनी है। इनके पास कैश फ्लो की कोई कमी नहीं है। साथ में इन्होंने अपनी खर्च में बहुत कटौती की हुई है, जिसका इनको फ़ायदा मिल रहा है। और साथ में इन्होंने अपने जो कर्ज है उसको भी लगातार ये उसको रिड्यूस किए जा रहे हैं, तो इसका फ़ायदा बहुत अच्छे से इसको मिल रहा है। ये जो फूड कंपनी है यह आपको बहुत जल्दी मालामाल कर सकती है अगर आप इसको आईपीओ में अप्लाई करते हो तो। ये आज लास्ट डे आपको अप्लाई कर लेना चाहिए। आप पिछले जो आईपीओ ने भी बहुत लोगों को मालामाल किया है, यह आईपीओ भी ग्रे मार्केट में धूम मचा रहा है और आपको इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। आपको आईपीओ में अगर शेयर अलॉट हो जाते हैं तो आपको तुरंत आईपीओ की लिस्टिंग के दिन अगर अच्छा प्रॉफिट मिलता है तो प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, क्योंकि नहीं तो फिर जो संभावना है फिर से वैसी बन जाती है जो बर्गर किंग में लोगों की बन चुकी है। एनालिस्ट ने उनको मिसगाइड भी किया और उनको भ्रमित कर दिया कि इसमें तो बहुत ज़बरदस्त प्रॉफिट बढ़ने वाली है, इसकी तो प्राइस 300 तक जाएगी, ऐसा बोल के लोगों को प्रॉफिट बुक करने दिया नहीं। और आज नतीजा यह है कि लोग फंस गए हैं, प्राइस नीचे आ चुकी है और इसमें और अब गिरावट की संभावना है। अगर आपने अप्लाई किया है शॉर्ट टर्म के लिए तो आपको तुरंत प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, लेकिन अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट किया हुआ है तो आप बैठ सकते हैं, उसमें आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं है। लॉन्ग टर्म के लिए भी इन्वेस्टमेंट करना है तो आप दोनों में करके बैठ सकते हैं, लेकिन अगर आपका शॉर्ट टर्म नजरिया तो तुरंत आपको प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, वरना फिर आप बढ़ती हुई प्राइस को देख के फिर बाद में आपको सिर्फ पछताना पड़ता है। लेकिन फ्रेंड्स कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.